गैर टेलीकॉम कंपनियों को फाइव जी स्पेक्ट्रम नीलामी में भाग लेने की अनुमति मिलने के बाद टेलीकॉम कंपनियों ने उन पर सख्त शर्तें लागू करने की मांग रखी है। टेलीकॉम कंपनियों के संगठन C O A I ने कहा है कि सख्त शर्तें लागू किए जाने के बाद ही गैर टेलीकॉम कंपनियों पर को नीलामी में भाग लेने की अनुमति दी जाए। C O A I ने काफ़ी सारी मांग रखी है, उसमें काफ़ी सारा उन्होंने कहा है कि जी एस टी लगाए जाएं, उनसे स्पेक्ट्रम की पूरी फीस ली जाए। सर, क्या क्या आपत्तियां दर्ज की अगर आप विस्तार से बता सकें और उनका कितना असर होगा?
शुभम, ये झगड़ा अब शुरू हुआ है जिसमें सरकार ने टेलीकॉम सेक्टर में में प्रतिस्पर्धा बढ़ाने के लिए और दो या तीन कंपनियों का एकाधिकार खत्म करने के लिए फाइव जी में नए ऑपरेटर्स को लाने की बात कही है। और ये नए ऑपरेटर्स ब्रॉडबैंड सर्विस प्रोवाइडर हो सकते हैं, टेक, टेक्नोलॉजी कंपनियां हो सकती हैं। डी ओ टी ने कहा है कि इन्हें लाइसेंस देने के नियम क्या होंगे, इन्हें कैसे लाइसेंस दिया जाएगा, इसके लिए एक अलग से डिस्कशन पेपर जल्दी ही जारी किया जाएगा और टी आर आई से डिस्कशन के बाद इसके इनके लाइसेंस के नियम तय किए जाएंगे। फाइव जी का पूरा का पूरा निवेश टेलीकॉम कंपनियां रिलायंस जियो और भारती एयरटेल के लिए था कि भारत में जो सबसे ज़्यादा मांग आएगी वो कॉर्पोरेट और एंटरप्राइजेस से आएगी और उन्हीं के लिए हम इतना पैसा लगा रहे हैं, स्पेक्ट्रम में इतना पैसा डाल रहे हैं।
आएगी
आने वाले समय में वहाँ एक बड़ा उस संभावित पाई का, उस संभावित केक का एक बड़ा हिस्सा इन कंपनियों के पास जाने की संभावना है जिन्हें अब इस बोली की प्रक्रिया में शामिल किया जाएगा। तो अब सी ओ आई ने, जो कि टेलीकॉम कंपनियों का प्रतिनिधि संगठन है और उनकी तरफ से नीतिगत फैस, फैसलों में हिस्सेदारी करता है, उसने कहा ने कई सारी चीज़ें चीज़ें कही हैं सरकार से और ये ये जद्दोजहद आगे लंबी चलेगी। स्पेक्ट्रम का एलोकेशन ठीक किया जाए, सही किया जाए, इस पर पारदर्शिता आए कि कैसे आ, इन कंपनियों को एलोकेशन स्पेक्ट्रम का एलोकेशन किया जाएगा। इन्हें के कैप्टिव प्राइवेट प्राइवेट नेटवर्क्स को केवल नॉन फाइव जी बैंड दिए जाएं, ये भी उन्होंने शर्त रखी है। आप उनको दीजिए पर फाइव जी बैंड्स मत दीजिए क्योंकि फाइव जी बैंड्स टेलीकॉम कंपनियों के लिए, ये उनकी शर्त है। दूसरा ये है कि इन्हें केवल ऑक्शन के जरिए स्पेक्ट्रम खरीदने की छूट दी जाए, ऐसा नहीं कि ओवर the counter जाके वो स्पेक्ट्रम खरीद लें और अपनी सर्विस शुरू कर दें।
ओवर the counter ना हो,
एक और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इन्हें इंट्रा ऑर्गेनाइजेशन के बाहर सर्विसेज देने की छूट ना दी जाए, यानी कि एक अगर ऑर्गेनाइजेशन है उसके भीतर तो फाइव जी नेटवर्क बना के डेटा और वॉइस की सर्विस चला सकते हैं, पर उसके बाहर ये ना ना चलाएं, इसे भी रोकने की बात कही गई।
छूट ना हो,
अब ये बातें अभी सरकार के मेज पर पहुंची हैं। दूरसंचार विभाग ने इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है और लाइसेंसिंग अथॉरिटी ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। जो मुझे एक लॉजिकल चीज़ दिखाई दे रही कि बस टी आर आई तक जाएगी शायद, और टी आर और बड़े टेलीकॉम कंपनियां इतनी आसानी से नए ऑपरेटर्स को फाइव जी की के मार्केट में उतरने नहीं देंगी जब तक कि कुछ शर्तें बड़ी और नहीं रखी जाएंगी। तो ये एक जद्दोजहद है जो हमें फाइव जी के के स्पेक्ट्रम के ऑक्शन से ऑक्शन तक चलती दिखाई देगी।
दिखाई देगी। और ये लड़ाई तो बस अभी शुरू हुई है।